मैं रोशन तिवारी अपने YouTube channel let's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूँ। अभी तक यदि आपने हमारे YouTube channel let's easy to learn को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। आप सबों का मैं आभार प्रकट करूंगा कि आप सबों का रिस्पांस हमारे वीडियो और हमारे चैनल पर काफ़ी अच्छा है। इसी तरह आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें, चैनल का लिंक को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि इस वीडियो का फ़ायदा जो है अधिक से अधिक लोगों को मिल सके। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं जितना आपका आभार प्रकट करूँ उतना कम है, लेकिन आप जितना फ़ायदा उठा पा रहे हैं उससे अधिक आप कोशिश कीजिए इसका इस तरह और भी कोई दूसरा इसका फ़ायदा उठा सके। आज हम लोग वीडियो शुरू करेंगे आपका अध्याय चार का जो शेष प्रश्न उत्तर बचा हुआ था अभ्यास के बीच का, तो उसको शुरू करेंगे। उसका अभ्यास है कार्बन एवं उसके यौगिक, कक्षा दस, पेज नंबर तिरासी का। पहला प्रश्न है, प्रयोग द्वारा आप अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल में कैसे अंतर कर सकेंगे? तो देखिए, आप प्रयोग द्वारा अल्कोहल और कार्बोबेसिकल, ठीक है, अम्ल में किस प्रकार आप अंतर करेंगे। तो जब हम अल्कोहल तथा कार्बोबेसिकल अम्ल दोनों में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट डालते हैं तब अल्कोहल सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से अभिक्रिया नहीं करता, जबकि कार्बोबेसिलस बेसिलिक अम्ल जो है वो सोडियम हाइड्रोजन से अभिक्रिया करके सी ओ टू गैस निकालती है, जो चूने के पानी को दूधिया कर देता है। तो इससे आप समझ गए कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगा। अम्ल जैसे ही आप डालिएगा अल्कोहल में दोनों के इसमें जब आप सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट डालिएगा तो इसका अल्कोहल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, जबकि कार्बोसिकल कार्बोबेसिलिक अम्ल पे जब डालिएगा तो यह अभिक्रिया करेगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होगा। ठीक है, चलिए आगे दो नंबर का क्वेश्चन देखेंगे। दो नंबर का क्वेश्चन है आपका, ऑक्सीकारक क्या है? फिर से क्वेश्चन रिपीट कर देंगे, ऑक्सीकारक क्या है? आंसर देखिएगा, वे पदार्थ जो दूसरे पदार्थों को ऑक्सीजन देने का कार्य करते हैं, वे पदार्थ जो दूसरे पदार्थों को, स्वयं नहीं किसी दूसरे को ऑक्सीजन देने का कार्य करते हैं, स्वयं ग्रहण नहीं करते यानी देने का कार्य करते हैं, तथा किसी दूसरे परमाणु से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं तो ऑक्सीकारक कहते हैं। जैसे एल्का एल्कालाइन पोटेशियम परमैंगनेट और अम्लीय पोटेशियम डाइक्रोमेन क्रोमेट है।
ठीक है, एक बार फिर से रिपीट करेंगे, वे पदार्थ जो दूसरे पदार्थ को ऑक्सीजन देता है और परमाणु लेता है, परमाणु से इलेक्ट्रॉन, उसके परमाणु से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, उसको ऑक्सीकारक कहेंगे। यानी कि ऑक्सीजन देगा और परमाणु से इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ग्रहण करेगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए। इसके बाद पेज नंबर पचासी का प्रश्न उत्तर देखेंगे। पेज नंबर पचासी में आपका प्रश्न, पहला प्रश्न है, क्या आप डिटर्जेंट का उपयोग कर बता सकते हैं कि कोई जल कठोर है अथवा नहीं? नहीं, ऐसा मतलब उसमें जल की कठोरता है या नहीं है, इसका क्या है। ठीक है, तो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि डिटर्जेंट मृदुल एवं कठोर दोनों जल के साथ समान रूप से झाग बनाता है। ठीक है, डिटर्जेंट जब आप मृदु जल में डालिए या फिर इसमें नहीं डालिए तो कठोर जल में डालिए या फिर साधारण जल में डालिए, दोनों में समान रूप से झाग छोड़ेगा, इसलिए हम इसको पता नहीं कर सकते हैं। उसके बाद देखिएगा दूसरा प्रश्न, लोग विभिन्न प्रकार के कपड़े धोते हैं। ठीक है, अलग-अलग तरह के कपड़े धोते हैं। सामान्यतः साबुन लगाने के बाद लोग कपड़े को पत्थर पर पीटते हैं, डंडे से पीटते हैं, ब्रुश से रगड़ते हैं या वॉशिंग मशीन में कपड़े रगड़े जाते हैं। कपड़ा साफ करने के लिए उसे रगड़ने की क्यों आवश्यकता होती है? यानी कपड़ा तो आप साधारणतः पानी में दिए भिगोने के लिए उसको आसानी से निकल, फिर रगड़ने की क्या आवश्यकता है, इस पर देखेंगे क्या कारण है इसका। जब कपड़े पर साबुन लगाया जाता है तो साबुन तेलीय मैल के साथ मिलकर मिसेल बनाता है, यानी तेलीय मैल के साथ अभिक्रिया करके मिसेल बनाएगा, जो मिसेल कोलाइड के, के रूप में बनते हैं। कपड़े के र, को रगड़ने या पीटने और पत्थर पे मारने से साबुन कपड़े में समान रूप से फैल जाता है, यानी कि हर एक मतलब कपड़े के हर एक भाग में यह समान रूप से फैलता है, जिससे कि मिसेल बनने में आसान आसानी हो जाती है। यानी कि साबुन पूरे कपड़ा जो है, यानी कि कपड़ा का जितना भी भाग है वो सब साफ हो जाता है। तो मिसेल बनने में आसानी होती है ताकि कपड़े में लगे दाग मैल के रूप में आसानी से अलग हो जाती है और कपड़ा साफ हो जाता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रहने दीजिए, फिर एक नया वीडियो हम बना के अपने YouTube channel let's easy to learn पे डाल देंगे। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें। आप सबों का पुनः मैं एक बार आभार प्रकट करूंगा। आप लोगों का रिस्पांस काफ़ी अच्छा है, इसी तरह से आप देखें, वीडियो को देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।